Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, JFS मतलब Jio Financial Services लिमिटेड की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। कंसोलिडेटेड स्टैंड अलोन दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। गाइस, सेकंड क्वार्टर ये थर्ड क्वार्टर नाइन मंथ्स एंडेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। तो हम लोग पहले स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। सॉरी गाइस, इससे पहले हम लोग पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो इसी फाइनेंशियल ईयर से जो है अपडेट किया गया, मतलब कि 24 के फाइनेंशियल से अपडेट किया गया है क्वार्टर रिजल्ट्स का, जो कि यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर का सिर्फ रिजल्ट है क्योंकि इसी क्वार्टर से है तो इसलिए। और नंबर करोड़ में है। इनकम की बात करें 414.3 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 608 करोड़ का इनकम है। बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है इनकम में इस बार का देखिएगा तो। एक्सपेंसेस नाइन, यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक्सपेंसेस जो हुआ है 98 करोड़ का, 98.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 71.4 करोड़ का। एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया, जबकि इनकम में डाउन और एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है। प्लस यहाँ पे जो एसोसिएट्स उसके साथ ज्वाइंट वेंचर्स के साथ जो प्रॉफिट है यहाँ पे 66 करोड़ का है, जबकि पिछले क्वार्टर में 217.8 करोड़ का। मतलब यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सभी तरह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है, चाहे वो ज्वाइंट वेंचर से शेयर्स का प्रॉफिट हो या फिर एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है प्लस इनकम डाउन हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट अगर दिखा जाए तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट 381.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 754.4 करोड़ का, जो कि बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉफिट यहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉल है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे डबल से भी ज़्यादा प्रॉफिट, हाफ डबल से ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। 293.8 करोड़ का प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 668.1 करोड़ का प्रॉफिट है। बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है पिछले क्वार्टर से ज़्यादा। यहाँ देख सकते हैं ईपीएस 0.46 रुपीज़ का, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। तो गाइस, कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया, बहुत ही वीक रिजल्ट कंपनी पेश किया है। अगर हम लोग इसके स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करेंगे तो करोड़ में नंबर्स है। इनकम है 134 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 148.9 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 34.9 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। लेकिन यहाँ पे एक्सपेंसेस अगर देखा जाए, देखिए यहाँ पे जो इनकम जनरेट हुआ ना, यहाँ पे अगर देखा जाए तो इनकम जो है इंटरेस्ट इनकम जनरेट किया है, देख सकते हैं, जो कि पिछले साल से बहुत ज़्यादा इनकम जनरेट हुआ है। एक्सपेंसेस हुआ है 36.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 25.3 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर की इनकम डाउन और एक्सपेंसेस इंक्रीज किया, इसके कारण प्रॉफिट बहुत बड़ी फॉल हुआ है। ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस देखिएगा तो बहुत ही ज़्यादा हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 97.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 123.5 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 30.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का 70.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 88.7 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 0.11 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में भी फॉल देखने को मिल रही है।
तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही एवरेज, क्योंकि कंसोलिडेटेड बेसिस पर कंपनी का जो नंबर्स है बहुत ज़्यादा गिरावट है, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में गिरावट आई कंसोलिडेटेड पर। लेकिन स्टैंडर्ड में क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट दोनों में फॉल हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज करता हुआ नजर आया। तो कह सकते हैं कंपनी यहाँ पे एवरेज रिजल्ट पेश किया, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया है गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.